Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम फोर स्टेट्स Kerala, Punjab, Gujarat, Assam की counseling अपडेट के बारे में बात करेंगे। इसके साथ ही हम MCC के नोटिस के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Kerala स्टेट की counseling के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि Kerala स्टेट counseling के लिए registration ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। ये अभी रीओपन होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। जिन कैंडिडेट ने Kerala स्टेट में ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है उनको अभी result की डिटेल्स सबमिशन करनी है, यानी कि ये result की डिटेल्स है ये वेरीफाई करनी है और इसकी लास्ट डेट ट्वेल्थ अक्टूबर 22 शाम चार बजे तक है। तो ये कैसे करनी है ये मैं आपको बता देता हूं यहां पर। तो सबसे पहले आपको सी डब्ल्यू की वेबसाइट पर विजिट करना है, कैंडिडेट लॉगिन करना है, जो आपके पास एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड है कैप्चा कोड डाल के लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में नीट result सबमिशन का टैब मिलेगा यहाँ मेमो में, इस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे proceed to NEET result submission पर क्लिक करना है। इसके बाद में नीट रोल नंबर यहाँ फिल करनी है, एप्लीकेशन नंबर फिल करनी है, डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, उसके बाद में व्यू पर क्लिक करना है। आपकी यहाँ पर डिटेल आ जाएगी, एक बार चेक कर लें, सही है तो वेरीफाई एंड सबमिट पर क्लिक कर दें, otherwise not my NEET result पर क्लिक करें। तो जैसे ही आप इस पे चेक बॉक्स पे चेक करके वेरीफाई एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये आपका जो सबमिशन है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसमें यानी कि आपका जो result की डिटेल्स है वो सबमिट हो जाएगी और इसके बाद में आपके पास इस प्रकार की रिसिप्ट आ जाएगी। तो फर्दर रेफरेंस के लिए इसको आप संभाल के रख सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है Punjab स्टेट से। तो Punjab स्टेट के registration आज सेवनटीन अक्टूबर 22 से स्टार्ट होने जा रहे हैं। इसकी लास्ट डेट थर्टीन अक्टूबर 22 है। इसकी कंडीशन से कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल हैं, इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं और ये पहले डिटेल्स इसकी आ चुकी है, इसकी वेबसाइट पर अवेलेबल है। तो ये थर्टीन तक इसकी लास्ट डेट है registration की। अब जिन कैंडिडेट्स ने CMC Ludhiana के लिए कैटेगरी टू के लिए अप्लाई कर रखा है तो उनके लिए बाइबल टेस्ट 14 अक्टूबर 22 को होना है। तो वो 14 अक्टूबर 22 को अपना टेस्ट दे दें, ऑनलाइन टेस्ट होगा और इसकी डिटेल्स आपको CMC Ludhiana की वेबसाइट पर मिल जाएगी। अभी नेक्स्ट जो अपडेट है वो Gujarat स्टेट से है। Gujarat स्टेट के भी registration शुरू हो गए हैं। ऑनलाइन registration करना है आपको और हेल्प सेंटर पर आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है। तो इसमें जो इसकी पहले इनका पिन परचेज करना होता है, तो आप पहले पिन परचेज कर लें, फिर registration करें, फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कर लें हेल्प सेंटर पर जा करके। तो इसमें जो 3 अक्टूबर 22 से स्टार्ट हो चुके हैं इसके पिन परचेज करना और registration, और लास्ट डेट इसकी 14 अक्टूबर 22 रहेगी। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आप करवा सकते हैं 4 अक्टूबर से लेके फिफ्टींथ अक्टूबर 22 तक करवा सकते हैं। इसमें शाम चार बजे तक आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। वहां आपको एक सभी डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी सबमिट करनी है। तो ये Gujarat स्टेट्स की counseling अपडेट है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट स्टेट आसाम स्टेट से। तो आसाम स्टेट के ऐसे कैंडिडेट जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं और उन्होंने ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय, नीट का ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय ईडब्ल्यूएस कैटेगरी मेंशन नहीं की है, उन्होंने जनरल या अदर कैटेगरी मेंशन की है, तो वो ईडब्ल्यूएस के अंडर आते हैं और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का बेनिफिट लेना चाहते हैं, तो वो अपने ईडब्ल्यूएस के जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है वो सबमिट करते, कर सकते हैं director of medical education Assam के ऑफिस में, second फ्लोर रूम नंबर फाइव में ये अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर दें। यहाँ पर application form है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए और इसके साथ में आपकी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का आप फायदा लेना चाहते हैं स्टेट counseling के लिए, तो वो आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं आसाम स्टेट के लिए। नेक्स्ट अपडेट है, MCC की तरफ से नोटिस दिया गया है कि जो इंडियन कैंडिडेट हैं इन्होंने पहले एनआरआई के लिए अप्लाई नहीं किया है तो वो अपनी कैटेगरी एनआरआई में कन्वर्ट करवा सकते हैं। इसके लिए कन्वर्ट के लिए इलेवेंथ अक्टूबर 22 तक वो अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स MCC के जो मेल आईडी है U G dot N R I dot M C C at Gmail dot com पर भेज सकते हैं। इनको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या भेजना है उसकी यहाँ डिटेल दी गई है। सबसे पहले ये एनेक्सर वन है, ये आपको फिल करके भेजना है। इसके साथ में आपने जो डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं वो डॉक्यूमेंट्स है पासपोर्ट, वीजा, स्पॉन्सर का भेजना है, रिले, रिलेशनशिप क्या है एनआरआई के साथ में वो भेजना है आपको, एक एफिडेविट भेजना है स्पॉन्सर के द्वारा की fees उनके द्वारा दी जाएगी। एम्बेसी सर्टिफिकेट भेजना है और नीट स्कोर कार्ड इसके साथ में लगा के आपको ये मेल करना है। तो ये अगर आप इंडियन कैटेगरी से एनआरआई में कन्वर्ट करवाना चाहते हैं, आप एनआरआई के अंडर आते हैं, तो आप ये डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं MCC को। तो ये जानकारी थी कुछ स्टेट्स के अपडेट्स के बारे में। बाकी स्टेट की जैसे जैसे अपडेट आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक करें, अच्छा नहीं लगता है तो इसको डिसलाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हर एक स्टेट की अपडेट्स आपको यहाँ मिलती रहेगी। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।